ओम सिरीगनी साइनमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज 21 वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 अक्टूबर सुक्रवार के रासी फल्क के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालो के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण समाचार मिलने से आप स्वेम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी मेहनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्यें हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यतित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यतित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यतित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तो समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के समक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती हैं बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने श्वबाव पर नियंतन रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तो आयके संसादनों में कमी रहेगी प आपको एक्टिव बना कर रखना होगा दोस्तो साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ पृति दुन्दी जलन की भावना क आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस क की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो वेवाहित जीवन में समान जस रहेगा जन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्य एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सा मभावना है परिवार के व्यक्ति आपसे कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की विस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पारे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें शुकद और मधुर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओडर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्ण अकेले ना लें बलकी टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों वेवसाय छित्र में आपको अपनी महनत के अनुरूप बहतर परिणाम हासिल आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुब उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के भिलका आप उप्योग करें दोस्तो नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नोकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुशी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सेयम रखें विवेस्तित दिंचरिया रखने की आज आवश्शक स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर ले की वस्तुएं और सफेद रंग के खाद्य प्रधारतों का दान गरीबों में मा लक्षमी का समरान करते हुए अवश्य करें या दोस्तो इस प्रेकार दान करने से मा लक्षमी आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में धन सम्मंदित परिशन्य चल रही हैं समस्त परिशन्यों कांत करेंगी और आपको ऐसा करने से धन सुक्संपत्य की प्राप्ती होगी मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी या दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस